हेलो दोस्तों, welcome back to our channel corporate Kahani. आज हम बात कर रहे हैं काफ़ी अहम मुद्दे पर, जो है रिज़ाइनिंग फ्रॉम TCS. तो इसमें मैं Step by Step बताऊंगा आपको कैसे करके प्रोसीड करना है। सबसे पहला स्टेप है कि आपने डिसाइड कर लिया कि आपको resign करना है, तो इसके लिए आप सबसे पहले अपने सुपरवाइज़र जो इमीडिएट हैं उनसे discuss कर लें कि भाई मैं आज resign करने वाला हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पर काम अच्छा नहीं लग रहा है, या जो भी आपका रीज़न है, या I want more growth and whatever, जो भी आपका रीज़न है उस तरह से आप बात कर लें। उसके बाद वो क्या करेंगे, आपके एक सीनियर मैनेजर के साथ या किसी के साथ एक मीटिंग रखेंगे, डायरेक्टर के साथ। उस मीटिंग में भी आप अपनी बात को रखें अपने हिसाब से। वो आपको तरह तरह की बातें कहेंगे कि मैं आपको ये ऑफ़र करूँगा, वो ऑफ़र करूँगा। तो अगर आपको resign करना ही है, जाना ही है, तो आप इन सब बातों को तो बिल्कुल नहीं मानेंगे, केयर नहीं करेंगे। उसके बाद फिर क्या होगा कि आप एक मेल डालेंगे अपने सुपरवाइज़र और मैनेजर को, और कि मैं I want to resign from this position at TCS, जो भी आपका जो फॉर्मेट होगा, सिंपल सा लिखना है रिज़ाइनिंग फ्रॉम TCS, और थोड़ा पॉजिटिव नोट में लिखना है। ये नहीं कि I want to resign from TCS due to this this reason है, ये सब नहीं लिखना है। सिंपली आपको प्रोसीड करना है, क्योंकि आपको अपने रिलेशनशिप जो है वो ख़राब नहीं करने हैं। उसके बाद क्या होगा, जो आपका मैनेजर है इस मेल को फॉरवर्ड कर देगा आपकी एचआर को। तो एचआर को जब ये मेल चला आएगा तो फिर एचआर आपके मैनेजर को इंस्ट्रक्ट करेगी कि आप इसका resignation इनिशिएट कर दो। तो आपका resignation इनिशिएट हो जाएगा जिस दिन से आपने resign किया है। जब आपका resignation इनिशिएट हो जाएगा तो सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर आपको ये करना है कि आपका जो resignation Acceptance Mail है वो आपको पर्सनल आईडी पर भी ले लेना है। अब हम आगे बताएंगे एंड में कि क्यों ले लेना है। तो आप resignation process में आगे बढ़ते हैं। तो उसके बाद क्या होगा कि आपको जो आपका मैनेजर है या सुपरवाइज़र है, जो भी आप प्रोजेक्ट में हैं, तो उस प्रोजेक्ट का हैंडओवर आपको देना होगा अपने आने वाले बंदे को जो आपको रिप्लेस कर रहा है। तो उसके लिए आपको काफ़ी सारे सेशंस देने होंगे, केटी सेशंस। तो ये केटी सेशन चलेगी शाम सुबह और थोड़ा प्रोजेक्ट वर्क होगा, तो ओवरऑल आपको लोड कम होगा, आपको बहुत सारे मीटिंग में कम जाना पड़ेगा, थोड़ा क्लाइंट को भी पता चल जाएगा कि ही इज़ मूविंग, तो आपको ज़्यादा प्रेशर नहीं रहेगा दो महीने तक। इन सब के होने के बाद क्या होगा कि आपको आपके लास्ट वर्क लाइक एक आध पंद्रह दिन बाद आपको क्या होगा, एक मेल आएगा जिसमें ये चीज़ें लिखी होंगी कि आपको पंद्रह दिन पहले से अपने एसेट्स को ऑफिस भेजने की के लिए एमएमटी रेज करना है।
तो यहाँ पे गाइस थोड़ा सा इशू आ जाता है। जब आपको एमएमटी रेज करने वो बोलेंगे तो आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको देखना है कि आप 50 किलोमीटर के रेडियस में है कि नहीं ऑफिस के। अगर आप 50 किलोमीटर के रेडियस में हैं तो आपको ऐसा एमएमटी रेज करना है कि आप खुद जाकर अपना एसेट सबमिट करो। अगर आप 50 किलोमीटर से बाहर हैं तो आपको क्या करना है, ऐसा एमएमटी रेज करना है जिसमें सबसे पहले पैकेजिंग मटेरियल आपके घर पे आए, जिसमें आप लैपटॉप को या डेस्कटॉप को व्हाट एवर यू हैव उसको आप पैक कर लें, पैक कर लें, फिर कुछ दिन बाद डिलीवरी पर्सन आएगा और आपका लैपटॉप या डेस्कटॉप या एसेट जो भी है उसको ले जाएगा। तो ये तो एमएमटी वाला तरीका है। लेकिन पर्सनली मैंने एमएमटी वाले इस पार्ट में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस किया है। तो आप इसके लिए जो भी स्टेप्स हों, अपने मैनेजर से बात करना हो या एचआर से बार बार पिंग करना हो या उनको मेल करना हो, इस पर आप लगे रहें, इस पर आप रुकें नहीं, क्योंकि एंड में बहुत परेशानी हो जाती है, क्योंकि मैंने पर्सनली फेस किया है। कभी कभी क्या होता है एमएमटी रेज ही नहीं होता है ड्यू टू सम रीज़न, और जीपीएस में जाके कहीं एक्सेप्ट करना होता है वो खुल नहीं रहा होता है, बहुत सारी परेशानियाँ होती हैं। तो इस वाले पार्ट में आप लोग बिल्कुल कॉन्शियस रहें और चीज़ों को ऐसे टैकल करें कि आपको लास्ट दिन तक कोई परेशानी ना हो, ठीक है। ये सब करने के बाद एक किट आता है, रिटायरमेंट किट। तो उस किट में पीएफ ट्रांसफ़र के बारे में भी बताया जाता है कि पीएफ ट्रांसफ़र आप अगर आपको करना है अपने दूसरे कंपनी में या फिर कुछ भी, उसका एक डिक्लेरेशन देना पड़ रहा पड़ता है। तो उसका फॉर्म निकाल के वहाँ पे अपना सिग्नेचर लगा के आपको एक डिक्लेरेशन फॉर्म आपके एचआर और आपके जो separation मैनेजर है उसको भेजना पड़ता है। ये वाला भी काम कर लें। ये सब करने के बाद आपका इसी तरह से दिन बढ़ता रहता है। और इसमें क्या करें, separation एचआर से कनेक्ट में रहें। काफ़ी बार वो आपके मेल का रिप्लाई नहीं देंगी, वो लोग एचआर तो समझते ही हैं आप लोग, एचआर हैं भाई किंग्स ऑफ द कंपनी, तो वो सिर्फ आपके resignation के टाइम और लाइक ज्वाइनिंग के टाइम ही एक्टिव होते हैं। <laughs> तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, उनसे थोड़ा अच्छा कनेक्शन बना के रखना है। और इसी तरह से होते होते आपका लास्ट डे आएगा और आपको लास्ट डे के दिन अपना एसेट भेज देना है। अगर आप घर से भेज रहे हैं तो, अगर आप सबमिट कर रहे हैं तो आप नियरेस्ट ऑफिस में जाकर सारा चीज़ सबमिट करना है। सबमिट करते वक्त क्या होता है कि आप चीज़ों को थोड़ा सा रिकॉर्ड कर लें। लाइक uh, मैंने पर्सनली क्या किया था, वो मना करते हैं कि फ़ोटो मत लो, ये वो फ़ोटो लेना ऑफेंस है ये वो, लेकिन आप चुपके चुपके थोड़ा सा एविडेंस ले लें, क्योंकि होता ये है कि आप कंपनी छोड़ने के बाद आपका कंपनी में कोई नहीं होता, तो आपका यही एविडेंस काम आता है। तो इस चीज़ को भी इंश्योर कर लें।
और सबसे बड़ी चीज़ और ये है कि आप जब एसेट सबमिट करें सिक्योरिटी को, तो सिक्योरिटी से एक अप्रूवल मेल ले लें कि हाँ भाई हम आपने आके फ़लाना एसेट आईडी को यहाँ सबमिट किया, फ़लाना एसेट को सबमिट किया जिसकी एसेट आईडी ये है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आगे जाके आपको यही काम आने वाला है कि आपने सारे क्लियरेंस दिए कि नहीं दिए। उसके बाद पंद्रह दिन या बीस दिन बाद आपके लास्ट वर्किंग डे के आपको क्लियरेंस का मेल आ जाता है और एफ टू एफ जो होता है वो फुल एंड फाइनल सेटलमेंट शायद 45 डेज़ के बाद होता है। तो इस तरह से ये resignation process चलता है और इस तरह से आपको फॉलो करना है चीज़ों को, अदरवाइज़ आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो अब मैं आ रहा हूँ उस पॉइंट पे जो कि है resignation Acceptance Letter, यानी जो वो लेटर जब आपका resignation सबमिट हो गया और एक्सेप्ट हो गया तो आपको भेजा गया। तो इस चीज़ में मैंने पहले ही आपको बताया कि ये इंश्योर करना है कि वो आपके पर्सनल मेल आईडी पर आया है या नहीं। इफ़ नहीं आया है तो आपको एचआर को फॉलो अप करके उस मेल को अपने पर्सनल आईडी पर ले लेना है। तो इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ क्यों। अब क्या होता है कि आपने दूसरे कंपनी में इंटरव्यू दिया और आपका वहाँ सिलेक्शन हो गया, तो वो सबसे पहला जो डॉक्यूमेंट आपसे मांगते हैं वो मांगते हैं सैलरी स्लिप, दूसरा मांगते हैं प्रीवियस कंपनी यानी इससे पहले जिस कंपनी में आपने काम किया है उसका रिलीविंग लेटर, और उसके साथ जो तीसरा सबसे important डॉक्यूमेंट ये मांगते हैं वो ये मांगते हैं कि आपका resignation Acceptance Mail आपके पास है या नहीं। अगर आपके पास प्रेजेंट कंपनी का resignation Acceptance Mail नहीं है तो वो आपकी ऑनबोर्डिंग को रोक देते हैं। तो इस चीज़ को आप लोग बिल्कुल इंश्योर कर लें, अपने पर्सनल मेल आईडी पर कैसे भी फॉलो अप करके मंगा लें, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। इस तरह के वीडियोज़ के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको video पसंद आया हो तो लाइक कर दें, शेयर कर लें अपने दोस्तों में, ताकि किसी न किसी की मदद हो सके। और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी आपके पास हो, अगर कोई भी परेशानी आपको हो रही हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बताएं और हम ज़रूर इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। Thanks for watching, bye bye.